हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे dicyclomine के बारे में। यहाँ पे मैंने दो एग्जाम्पल लिए हैं, एक है meftal spas का, एक है diclospas का। यहाँ पे dicyclomine प्रेजेंट है और यहाँ पे भी dicyclomine प्रेजेंट है। यहाँ पर साथ में मेफेनिक एसिड है और यहाँ पर साथ में पैरासीटामोल है। तो पैरासीटामोल और मेफेनिक एसिड के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो में हम केवल बात करेंगे dicyclomine के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि dicyclomine का क्या यूज होता है, क्या कॉन्ट्राइंडिकेशंस है, क्या साइड इफेक्ट है और क्या इसकी इंटरेक्शंस है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और dicyclomine के बारे में डिटेल से समझ लेते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है dicyclomine. dicyclomine जो ये दवा है ये एंटीकोलिनर्जिक ग्रुप की दवा होती है। इसका इस्तेमाल किया जाता है गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल स्पाज्म को ठीक करने के लिए। स्पाज्म का मतलब होता है ऐठन। ऐठन कैसे होती है? जो स्मूथ मसल्स होती है ना, उनके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ऐठन होती है। ठीक है, तो स्मूथ मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन होना ही स्पाज्म कहलाता है। ओके, दूसरी बात, गैस्ट्रो का मतलब होता है पेट, इंटेस्टाइन का मतलब होता है आंत। हमारी आंत और हमारे पेट के अंदर स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होती हैं। अगर उन मसल्स के अंदर ऐठन आ जाए तो वहाँ पे दर्द होता है। तो उस दर्द को ठीक करने के लिए हमें ऐसी दवा खानी पड़ेगी जो कि उन मसल्स को रिलैक्स कर दे। ठीक है, अगर कोई दवा उन मसल्स को रिलैक्स कर देती है तो हमारा वो दर्द जो पेट के अंदर या फिर आंत के अंदर है वो ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो dicyclomine एक ऐसी ही दवा है। ये क्या करती है? ये स्पाज्म को ठीक करने का काम करती है। किस तरीके से ठीक करती है? इन स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करके इनको ठीक करने का काम करती है। इसलिए dicyclomine का दूसरा नाम क्या है? ये एक एंटी स्पाज्मोडिक मेडिसिन है। एंटी स्पाज्मोडिक का मतलब यही है, स्पाज्म को ठीक करने वाली ये मेडिसिन है। ठीक है, तो ये तो हो गया इसका यूज। इसका इस्तेमाल गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट स्पाज्म यानी कि एब्डोमिनल पेन को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ओके, अब बात करते हैं मोड ऑफ एक्शन की, किस तरीके से dicyclomine काम करती है। तो dicyclomine क्या करती है? एम थ्री रिसेप्टर पे काम करती है, इसको क्या कर देती है? ब्लॉक कर देती है। तो dicyclomine एम थ्री रिसेप्टर को ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से स्मूथ मसल्स रिलैक्स हो जाती है और हमारा जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल स्पाज्म है वो ठीक हो जाता है। ओके, तो ये हो गया इसका यूज और मोड ऑफ एक्शन। अब बात करते हैं डोज की। तो डोज दो तरीके की होती हैं, चाइल्ड डोज, एडल्ट डोज। किसी की उम्र या तो बारह साल है या फिर बारह साल से नीचे है तो उसको कंसीडर करेंगे चाइल्ड डोज के अंदर। अगर किसी की उम्र बारह साल से ऊपर है तो उसको कंसीडर करेंगे एडल्ट डोज के अंदर। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई। अब देखते हैं कि क्या डोज रहती है dicyclomine की। तो अगर मैं बच्चे के अंदर बात करूं अगर किसी बच्चे की उम्र छः महीने से ऊपर है और दो साल से नीचे है तो उसको dicyclomine दी जाती है पाँच एम जी से लेकर दस एम जी तक, दिन में तीन से चार बार दी जाती है। ठीक है, तो ये तो हो गई उस बच्चे की डोज जिसकी उम्र छः महीने से ऊपर है और दो साल से नीचे है। मैक्सिमम डोज की बात करूं तो मैक्सिमम डोज बीस एम जी पर डे है, एक दिन में बीस एम जी से ज़्यादा नहीं देनी होती है, तो ये मैक्सिमम डोज होती है। ओके, अगर बच्चे की उम्र दो साल से ऊपर की है तो उसके अंदर दस एम जी dicyclomine दिन, दिन में तीन बार दी जाती है, या तो दिन में तीन बार दी जाती है या फिर दिन में चार बार दी जाती है। और कितना दी जाती है एक बार में? दस एम जी दी जाती है। ठीक है, यहाँ पर मैक्सिमम डोज होती है चालीस एम जी पर डे। तो ये तो हो गई हमारी डोज, चाइल्ड डोज। ठीक है, हमने जान लिया कि छः महीने से और दो साल के बीच में पाँच से दस एम जी रहेगी, वो भी दिन में तीन बार, और दो साल से ऊपर रहेगी दस एम जी दिन में तीन बार या फिर चार बार। ठीक है, तो ये होगी हमारी चाइल्ड डोज। एक पॉइंट जो यहाँ पे नोट करना है, यहाँ पे मैंने बताया कि छः महीने से ऊपर के बच्चे को, ठीक है, यहाँ पे क्या पॉइंट नोट करना है कि जो dicyclomine है वो छः महीने से कम की उम्र के बच्चे को नहीं दी जाती है। ये पॉइंट आपको ज़रूर नोट करना है। ठीक है, तो ये हमारी चाइल्ड डोज हो गई। अगर मैं बात करूं कि एडल्ट डोज क्या होती है dicyclomine की, तो एडल्ट डोज होती है दस एम जी से लेकर बीस एम जी तक, दिन में तीन बार। टिड का मतलब होता है दिन में तीन बार। तो ये हो गई हमारी एडल्ट डोज और ये हो गई हमारी चाइल्ड डोज। I hope आपको ये डोज समझ में आ गई होगी। आगे बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट की कि क्या क्या कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं dicyclomine की। जैसे डिजीनेस है, वीकनेस है, कमजोरी, ब्लर्ड विजन है, ठीक है, जीरोस्टोमिया, जीरोस्टोमिया का मतलब होता है ड्राई माउथ, ठीक है, नोजिया यानी कि फील ऑफ वोमिटिंग। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं, ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं dicyclomine के। ज़रूरी नहीं है कि सबके अंदर ये देखने को मिले, किसी किसी पेशेंट के अंदर ये देखने को मिलते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट या इनके अलावा कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो ये दवा तुरंत ही बंद कर देनी चाहिए और डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। आगे बात करते हैं इंट्रैक्शन की। इंट्रैक्शन का मतलब ये होता है कि हमें कौन सी दवा dicyclomine के साथ नहीं देनी है। ठीक है, जैसे एंटीकोलिनर्जिक ड्रग्स होती हैं। ध्यान से एक पॉइंट सुनना, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो ये dicyclomine है ना, ये एक एंटीकोलिनर्जिक ग्रुप की दवा है। ठीक है, और अगर आप इसको अदर एंटीकोलिनर्जिक ग्रुप की दवाओं के साथ दोगे तो क्या होगा, दो दवाई जो एक जैसा काम करती हैं, एक जैसे ग्रुप की है, अगर आप उसको साथ में दोगे तो क्या होगा, टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी। तो कभी भी dicyclomine को अदर एंटीकोलिनर्जिक ग्रुप की दवाओं के साथ नहीं देना चाहिए, क्योंकि टॉक्सिसिटी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी और जो एडवर्स इफेक्ट है वो इंक्रीज हो जाएंगे। ठीक है, दूसरा है टोपिरामेट, ठीक है, जोनसीमाइड, इनके साथ भी नहीं देना चाहिए। ये दोनों ड्रग एपिलेप्सी के अंदर यूज की जाती है, तो dicyclomine के साथ भी इनको नहीं देना है। ठीक है, नेक्स्ट है एंटासिड, इसके साथ भी नहीं देना है। एंटासिड क्या करता है, dicyclomine का जो एब्जॉर्प्शन है वो रोक देता है, ठीक है। तो एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है अगर आपको dicyclomine और एंटासिड साथ में दिया तो। ओके, जो गैस्ट्रोप्रोकाइनेटिक एजेंट होते हैं ये क्या होते हैं, जो वोमिटिंग को रोकने के लिए यूज किए जाते हैं, जैसे कि डोमपेरिडोन है, मीटोक्लोप्रोमाइड है, तो इनके साथ भी डाई डाइक्लो dicyclomine को नहीं देना है, क्योंकि dicyclomine इस इनके इफेक्ट को एंटागोनाइज कर देती है, तो इनका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा साथ में देने का, ठीक है। कुछ ड्रग्स होती हैं जो पैरासिम्पैथोमाइमेटिक्स होती हैं, तो इन ड्रग के साथ भी dicyclomine को नहीं देना होता है, क्योंकि जो पैरासिम्पैथोमाइमेटिक है इनका थेरेपेटिक इफेक्ट है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा अगर इसको dicyclomine के साथ दिया, क्योंकि ये उल्टी दवा है। पैरासिम्पैथोमाइमेटिक्स कैसी होती हैं, पैरासिम्पैथोमाइमेटिक कोलिनर्जिक ड्रग्स होती हैं, ठीक है, लेकिन जो dicyclomine है ये एंटी कोलिनर्जिक ड्रग है। तो दो दवा जो अपोजिट एक्शन करती हैं वो आप नहीं दे सकते हो, ठीक है। तो ये होगी हमारी इंटरेक्शन। आगे बात करते हैं कि कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या है। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस का मतलब है कि किन कंडीशंस के अंदर हम dicyclomine नहीं दे सकते हैं। देखिए, अगर किसी को ग्लूकोमा है उसके अंदर नहीं दे सकते, अगर किसी को ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज है जी I T tract की उसको नहीं दे सकते, अगर किसी को ऑब्स्ट्रक्टिव यूरोपैथी है तो उसको नहीं दे सकते, अगर किसी को अल्सरेटिव कोलाइटिस है वो भी सीरी सीवियर है उसको नहीं दे सकते, किसी को रिफ्लेक्स ईसियोफेगाइटिस है उसको नहीं दे सकते, माइस्थीनिया ग्रेविस का कोई पेशेंट है उसको नहीं दे सकते, ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन यानी कि लैक्टेटिंग मदर उसको नहीं दे सकते। और ये पॉइंट तो मैंने आपको बताया है, अगर किसी की उम्र छः महीने, जिस बच्चे की उम्र छः महीने से कम का है, अगर कोई बच्चा छः महीने से उम्र की कम का है तो उसको भी नहीं दे सकते। तो इन सब कंडीशंस के अंदर जो dicyclomine है वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है, इनमें ये जो dicyclomine है ये नहीं दी जाती है। तो ये हो गया dicyclomine का use, side effect, interactions and contraindications. I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।